हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लाई हूँ class 11th history का चैप्टर 10 मूल निवासियों का विस्थापन। आज मैं आपको इसके कुछ MCQ क्वेश्चंस करवाऊंगी जो आपके वन मार्क में आते हैं और ये क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चन से आप बहुत अच्छे नंबर पा सकते हो। ये आपके मार्क्स को बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं अगर आप इसको अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लेते हो, तैयार कर लेते हो। तो आप ऐसे क्वेश्चंस की, MCQ क्वेश्चन की बहुत अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। मैंने अपने चैनल पे इसकी पूरी सीरीज़ डाल रखी है हिस्ट्री के सभी चैप्टर्स की, तो आप उससे अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी कर सकते हैं। आप उसके लिए हमारे प्लेलिस्ट में जाकर सभी क्वेश्चंस देख सकते हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक है। इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज़।
तो लेते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन। नेटिव का क्या अर्थ है? वे लोग जो किसी स्थान पर अन्य स्थान से आकर बस गए, वे लोग जिन्होंने अपना मौजूदा स्थान पर ही जन्म लिया, वे लोग जो शिकार करके उन्हें खाते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन बी, वे लोग जिन्होंने अपने मौजूदा स्थान पर ही जन्म लिया। जैसे व्यक्ति जहाँ पर जन्म लेता है वही उसका नेटिव प्लेस होता है, वहीं का वो मूल निवासी कहलाता है। जैसे हमने भारत में जन्म लिया तो हम भारत के मूल निवासी कहलाते हैं, इसके नेटिव पीपल कहलाते हैं। ठीक है, अगर कोई बाहर का व्यक्ति हमारे देश में आता है और यहाँ पर रहता है तो वो यहाँ का नेटिव, यहाँ का मूल निवासी नहीं कहलाएगा। इसलिए नेटिव शब्द उनके लिए यूज़ किया गया है जो लोग जहाँ पर पैदा हुए हैं वो वहीं पर रह रहे हैं, तो ऐसा स्थल उनका नेटिव प्लेस कहलाएगा। सेकंड है, उत्तरी अमेरिका में मानव ने सर्वप्रथम कब प्रवेश किया था? तो ऑप्शन ए यहाँ पे इसका राइट है। सेटलर शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया गया है? वे लोग जिन्होंने अपने मौजूदा स्थान पर जन्म लिया, वे लोग जो किसी स्थान पर किसी दूसरे स्थान से आकर बस गए, सी असभ्य लोगों को कहा जाता है, या फिर डी अनपढ़ लोगों को कहा जाता है। तो राइट आंसर है ऑप्शन बी। सेटलर वो लोग होते हैं जो अपने स्थान पे ना रह के किसी दूसरे स्थान पर जाकर वहीं पर बस गए। जैसे हमारे भारत में अंग्रेज आकर यहीं पर बस गए थे, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पे हम देखते हैं जब अमेरिका में यूरोपियंस जाकर वहाँ पर बस गए तो उन लोगों को सेटलर कहा गया। वहाँ के अपने निवासियों को, अमेरिका के अपने निवासियों को तो वहाँ के नेटिव पीपल या मूल निवासी कहा जाएगा, क्योंकि उन्होंने वहीं पे जन्म लिया है, वो वहीं पर पैदा हुए हैं, तो वो वहाँ के मूल निवासी कहलाए। लेकिन यूरोपियंस जो यूरोप में, फ्रांस में और अलग-अलग कंट्री से जन्म लिए थे और वहाँ से वो जाकर अमेरिका में जाके बस गए, तो ऐसे लोगों को सेटलर कहा गया। इसलिए यहाँ सेटलर का मीनिंग है वो लोग जो अपने निवास स्थान से हटके दूसरी जगह जाकर बस जाते हैं। जैसे इस चैप्टर में हम देखते हैं कि जो यूरोपियंस है वो जाकर अमेरिका में बस गए, तो यूरोपियंस को हम बोलेंगे सेटलर। इसी तरीके से जो यूरोपियंस थे, जो ब्रिटिशर्स थे, वो ऑस्ट्रेलिया में भी जाकर बस गए थे, तो यहाँ पर भी हम उनको सेटलर बोलेंगे। और वहाँ के अपने लोगों को, जो ऑस्ट्रेलिया अमेरिका के जो अपने लोग हैं, हम उनको मूल निवासी नेटिव पीपल कहेंगे वहाँ के।
उत्तरी अमेरिका के लोग किसके मांस का अधिक प्रयोग करते थे? घोड़ा, भेड़, बाइसन या फिर बकरी? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी, बाइसन। बाइसन एक टाइप की जंगली भैंस हुआ करती थी जिसके मांस का प्रयोग उत्तरी अमेरिका के लोग किया करते थे। पांचवा क्वेश्चन है, अमेरिका स्वतंत्र देश कब बना? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, 1783 में हम देखते हैं कि अमेरिका को पूर्ण रूप से ब्रिटिशर्स के द्वारा स्वतंत्र घोषित कर दिया गया था। नेक्स्ट है, उत्तरी अमेरिका के पश्चिम में कौन सा मरुस्थल स्थित है? सहारा, अरिजोना, थार या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, जो अरिजोना है ये हमें देखने को मिलता है उत्तरी अमेरिका के पश्चिम में। Question number seven, red Indian कौन थे? ए, उत्तरी अमेरिका के जंगली जानवर, बी, गेहूं वर्ण के लोग जिनको Columbus ने गलती से इंडियन समझा, सी, भारत के लोग, या फिर डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप जानते हैं इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा बी, गेहूं वर्ण के लोग। आप जानते हैं कि Columbus जब अपनी यात्रा में निकला था तो उसका जो मेन लक्ष्य था वो था भारत तक पहुंचना, लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं वो एक नई जगह पे पहुंच गया था और क्योंकि वहाँ के लोगों का जो स्किन कलर था वो गेहूं वर्ण का था तो उसको लगा वो इंडिया पहुंच चुका है, क्योंकि उसका लक्ष्य इंडिया तक पहुंचना था। तो इस वजह से उन लोगों को उसने रेड इंडियन नाम दिया गया, जबकि वो इंडिया के लोग नहीं थे, वो एक नई दुनिया, एक नई जगह ही पहुंच गया था। ठीक है, तो उन लोगों को कहा गया रेड इंडियन, ये नाम Columbus ने दिया था। उदात्त उत्तम जंगली यह शब्द किन लोगों के लिए प्रयुक्त किया गया था? ए, ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों के लिए, बी, अमेरिका के मूल निवासियों के लिए, सी, भारत के निवासियों के लिए या फिर यूरोप के निवासियों के लिए। तो ये जो यूज़ किया गया था वो अमेरिका के मूल निवासियों के लिए किया गया था, जो कि यूरोपियंस ने ये नाम यूज़ किया था। यूरोपियंस जब अमेरिका में आए तो उनको वो लोग बहुत ज़्यादा जंगली और असभ्य से प्रतीत हुए थे कि इनको मैनर्स नहीं है और बिल्कुल जंगली है, इनको पैसा कमाना नहीं आता, इस तरीके की वो सोच रखते थे यूरोपियंस लोग। तो यहाँ पर देखा जाता है कि उन्होंने उनको उदांत उत्तम जंगली कह के संबोधित किया था। तो ऑप्शन बी इसका राइट है। नेक्स्ट है, मूल बाशिंदे यूरोपीय लोगों को उपहार के रूप में क्या देते थे? शराब, बारूद, फर्नीचर या फिर मछली तथा रोएदार खाले। तो हम जानते हैं ये लोग क्या दिया करते थे, मछली तथा रोएदार खाले। जब यूरोपियंस लोग जब अमेरिका में आए तो अमेरिका के जो नेटिव पीपल हैं, वहाँ के जो मूल बाशिंदे हैं, उन लोगों ने क्या दिया, वो उपहार के तौर पे यहाँ से मछली और रोएदार खाले उनको दिया करते थे। यूरोपियंस बड़ी मात्रा में इन सब चीज़ों को यहाँ से लेके जाया करते थे अपनी कंट्री में और इस, इससे अच्छा खासा पैसा कमाया करते थे।
क्वेश्चन नंबर टेन, यूरोपीय लोग मूल बाशिंदों को उपहार के रूप में क्या देते हैं? लास्ट क्वेश्चन में हमने ये पढ़ा कि अमेरिका के जो मूल बाशिंदे थे वो यूरोपियंस को क्या देते थे। यहाँ पर सेम उसका उल्टा है, बदले में यूरोपियंस जो लोग हैं वो आखिर मूल बाशिंदों को क्या दिया करते थे। देखिए यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, कंबल, लोहे के बर्तन, बंदूक, शराब, ऐसी चीजें। ये वो चीजें थी जो यूरोपियंस लोग बदले में किसको दिया करते थे? मूल बाशिंदों को, और बदले में उनसे मछली, रोएदार खाल और ऐसी महँगी वस्तुएँ ले लेते थे जिनकी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में और बहुत ज़्यादा उनसे वो पैसा कमा सकते थे, लेकिन बदले में वो लोहे के बर्तन, शराब जैसी चीज़ें मूल बाशिंदों को दिया करते थे। कहा जाता है कि शराब जो है, शराब के बारे में मूल बाशिंदे इससे पहले जानते भी नहीं थे, लेकिन यूरोपियंस ने धीरे-धीरे उन लोगों को, अमेरिका के मूल बाशिंदों को धीरे-धीरे शराब की आदत डलवा दी थी, ताकि वो उसे अपना मनमाना व्यवहार कर सकें, मनमानी जो भी चीज़ें थी वो अपनी बातें मनवा सकें। इन सब बातों से यूरोपियंस का एक लालच दिखाई देता है। नेक्स्ट है, रोएदार खाल प्राप्त करने के लिए यूरोपियों ने किन पशुओं का शिकार किया? बकरी, ऊँट बिलाव, शेर या फिर हिरण? तो इसका राइट आंसर है ऊँट बिलाव। इसकी जो खाल है उसका प्रयोग यूरोपियंस लोग किया करते थे। वो इसकी वो मार के इसकी खालें ले जाकर वो अपने बाजारों में बेचा करते थे, जिससे उनको बहुत मुनाफा हुआ करता था। संयुक्त राज्य अमेरिका के तीसरे राष्ट्रपति कौन थे? Abraham Lincoln, Thomas Jefferson, William या फिर जैक रूसो। राइट आंसर है ऑप्शन बी, थॉमस जेफरसन तीसरे राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट है, यूरोप से प्रवासियों के आगमन का मुख्य कारण क्या था? यहाँ पूछा जा रहा है कि यूरोप के जो निवासी हैं वो आखिर क्यों अमेरिका में आकर रहने लग गए थे, बसने लग गए थे, वहाँ के संसाधनों का दोहन करने लग गए थे। इसके पीछे आखिर रीजन क्या था जो वो अपना देश छोड़कर एक दूसरी जगह पर जाकर बसने को तैयार हो गए थे। ऑप्शन ए है मूल निवासियों से मित्रता करना, बी मूल निवासियों पर शोध करना, परिवार में छोटे होने के कारण पिता की संपत्ति का उत्तराधिकारी नहीं बन पाना, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप देख ही रहे हो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट है। ऐसा देखा गया है कि यूरोपियंस जो होता था, कई फैमिलीज में ऐसा देखा गया है कि परिवार में छोटे होने के कारण ज़्यादातर देखा गया है कि बड़े भाई को संपत्ति वगैरह मिल गई, तो जो छोटा भाई है वहाँ पर उसको क्योंकि ज़्यादा संपत्ति नहीं मिल पाई, उत्तराधिकारी नहीं बन पाए, इस वजह से वो क्या करते थे, अपनी उस लालच को पूरा करने के लिए, उस संपत्ति की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए उन्होंने क्या किया, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा और मुनाफा कमाने के लिए वो अमेरिका जैसी एक नई जगह पर जाकर बसना उन्होंने शुरू कर दिया और वहाँ के संसाधनों का यूज़ कर करके मुनाफा पाना शुरू कर दिया। तो यहाँ पर ये वजह भी देखी गई है कि यूरोपियंस अपना संपत्ति का जो लालच है वो पूरा करने के लिए वो दूसरी जगह पे जाके, वो अमेरिका में जाके वहाँ के संसाधनों का यूज़ करने लग गए, वहाँ के लोगों का अपने फ़ायदे के लिए यूज़ करने लग गए। नेक्स्ट है, चिरोकी कहाँ के निवासी थे? अलास्का, जॉर्जिया, लुइसियाना या फिर कुस्को? तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल राइट है, जॉर्जिया। आयरलैंड किस देश का उपनिवेश था? फ्रांस, जर्मनी, जापान या फिर इंग्लैंड? तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट है, इंग्लैंड। यूरोपीय बस्तियों को क्या कहा जाता था? फ्रेंचाइजी, कॉलोनी, साम्राज्यवादी या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, कॉलोनी। जो यूरोप के लोग थे वो अमेरिका में जब जाके बसने लग गए तो जहाँ वो बसते थे उन बस्तियों को क्या कहा जाता था, यहाँ पे ये पूछा जा रहा है। तो वहाँ पर वो कॉलोनी बसाते थे जो उनके रहने का स्थान हुआ करता था, उनको कॉलोनीज कहा जाता था। तो ऑप्शन बी यहाँ पे इसका सही है। वो सिर्फ और सिर्फ यूरोपियंस के रहने की जगह हुआ करती थी। संयुक्त राज्य अमेरिका में दास प्रथा का अंत कब हुआ? तो हम ये देखते हैं कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, 1865 ईस्वी में दास प्रथा का अंत हुआ था। अमेरिका में दास प्रथा के अंत में किस अमेरिकी राष्ट्रपति का योगदान है? Abraham Lincoln, George Bush, Jawaharlal Nehru या फिर जॉर्ज वॉशिंगटन? तो इसमें जो सबसे बड़ा योगदान था वो था अब्राहम लिंकन का, जिन्होंने वहाँ पे दास प्रथा खत्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रयास किए थे। अमेरिका के सबसे पहले राष्ट्रपति कौन थे? Abraham Lincoln, George Washington, Rajendra Prasad या फिर इनमें से कोई नहीं। अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे जॉर्ज वॉशिंगटन। ये तो वैसे भी जीके का क्वेश्चन है, आपको याद होना चाहिए। इसी के साथ मैं आपको एक क्वेश्चन देती हूँ जिसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर देना है। आपको ये बताना है कि प्रेजेंट टाइम में अमेरिका का जो राष्ट्रपति है वो कौन है। आपको मुझे उसका नाम कमेंट बॉक्स में लिखकर देना है। कनाडा महासंघ की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, 1867 में हम देखते हैं महासंघ की स्थापना हुई थी। अमेरिगो वेस्पुकी का संबंध किस देश से था? तो इसका राइट आंसर है इटली। सी इसका राइट आंसर है, इटली का रहने वाला था वो। अमेरिगो वेस्पुकी ये वही व्यक्ति था जिसने अमेरिका को पहचाना था, इसी के नाम पे अमेरिका का नाम अमेरिका रखा। वरना Columbus तो उसको रेड इंडियन समझता था, वो समझा था कि ये भारत है, लेकिन अमेरिगो वेस्पुकी ही वो व्यक्ति था जिसने उस जगह को पहचाना कि ये, कि ये भारत नहीं बल्कि एक अलग ही दुनिया है, कोई नई दुनिया है जिसके बारे में अभी तक किसी को नहीं पता था। तो इस वजह से देखा गया है कि अमेरिगो अमेरिगो के नाम पे ही अमेरिका का नाम पड़ा। अमेरिकी फ्रंटियर का अंत कब हुआ? ए अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में, बी अठारह सौ नब्बे ईस्वी में, सी अठारह सौ बानवे ईस्वी में या फिर डी अठारह सौ छियासठ ईस्वी में। तो अठारह सौ बानवे ईस्वी में इसका अंत हुआ। स्पेन निवासियों को दक्षिण अमेरिका में बहुतायत मात्रा में क्या मिला? हीरे, लोहा, सोना या फिर कांच? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, सोना मिला था उनको। कैलिफोर्निया में सोने के चिन्ह कब पाए गए? 1950 के दशक में, 1840 के दशक में, 1820 के दशक में या 1830 के दशक में? तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है, 1840 के दशक में। गोल्ड रश के बारे में हमें पता चलता है। कैलिफोर्निया में सोने की खोज किसने की? जॉनसन ने, मार्शल ने, जैक रूसो ने या फिर इनमें से कोई नहीं? तो बी इसका बिल्कुल सही आंसर है मार्शल ने। जीन जैक्स रूसो कौन था? एक जर्मन सुधारक, इटली उद्योगपति, रूसी राजनीतिक या फिर फ्रांसीसी दार्शनिक? तो बिल्कुल डी इसका राइट आंसर है, फ्रांसीसी दार्शनिक था वो। कनाडा का कितना प्रतिशत भाग जंगलों से घिरा है? तीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, चालीस परसेंट या फिर पचास परसेंट? तो सी इसका राइट आंसर है, फोर्टी परसेंट जो है वो भाग जंगलों से घिरा है। कनाडा की मुख्य फसलें क्या हैं? गेहूं, मक्का, फल या फिर उपरोक्त सभी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, ये सभी की सभी कनाडा की मुख्य फसलें हैं। नेक्स्ट है, कनाडा संवैधानिक एक्ट कब पास हुआ? 1790 ईस्वी में, सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में, सत्रह सौ पिछहत्तर ईस्वी में या फिर 1780 ईस्वी में? तो बी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में पास हुआ था। अमेरिका में गृह युद्ध कब से कब तक था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, 1861 से 1865 तक ये गृह युद्ध अमेरिका में चला। अमेरिका एक शक्तिशाली देश बनकर उभरा, कब उभरा था आपको ये बताना है। 1820 से 1840 के बीच, 1860 से 1890 के बीच, 1850 से 1870 के बीच या फिर 1825 से अठारह सौ उनतालीस के बीच। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा ऑप्शन बी, 1860 से 1890 के बीच में अमेरिका एक शक्तिशाली देश बना था। ऑस्ट्रेलिया की शुरुआती मानव को क्या कहा जाता था? एबारिजिनीज, चिरोकी, होमोसेपियंस या फिर होमो इरेक्टस? तो एबारिजिनीज इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन ए। ऑस्ट्रेलिया में शुरुआती मानव एबारिजिनीज ने किस रास्ते से प्रवेश किया? न्यू गिनी से, न्यू वेल्स से, सेंट लॉरेंस या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं? तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है न्यू गिनी। न्यू गिनी के रास्ते से वो ऑस्ट्रेलिया में दाखिल हुए थे। कहा जाता है ये एशिया की तरफ से आए थे ऑस्ट्रेलिया में।
किस डच यात्री ने सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया को देखा? जॉनसन, जमशेद, जेम्स या फिर वास्को डी गामा? तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट है, जॉनसन। डच यात्रियों ने ऑस्ट्रेलिया को पहली बार कब देखा था? 1602 में, 1603 में, 1600 में या फिर 1606 में? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, 1606 ईस्वी में देखा था। न्यू साउथ वेल्स का पुराना नाम क्या था? कैनबरा, मेलबर्न, सिडनी या फिर बॉटनी बे? तो डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है बॉटनी बे। आंसू की राह नामक सफर अमेरिका के किस कबीले से जुड़ा है? चिरोकी, खम्बकूर, उन्ना या फिर कुरेश? तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है, चिरोकी कबीले से जुड़ा है। ट्रेवल्स किसकी रचना है? अमेरिगो डे वेस्पुक्की की, Columbus, जॉन कैबोट या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, अमेरिगो की रचना है ये। ऑस्ट्रेलिया की पुनः खोज का श्रेय किसे जाता है? कैप्टन कुक को, Columbus, वास्को डी गामा या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, कैप्टन कुक को जाता है। अंग्रेजों द्वारा ऑस्ट्रेलिया में पहली बस्ती कब बनाई गई थी? 1777 में, 1788 में, 1779 में या फिर 1780 में? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, 1788 ईस्वी में बनाई गई थी पहली बस्ती। ऑस्ट्रेलिया में किन भेड़ों को पाला जाता था? मेरिनो, केविन, बाइसन या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं? तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है इसका, मेरिनो। 1911 में ऑस्ट्रेलिया की राजधानी बनाए जाने के लिए किस नाम का सुझाव दिया गया? Melbourne, Wool Wheat Gold, New Wales या फिर कोलंबिया? तो सुझाव दिया गया था उसका नाम वूल व्हीट गोल्ड रखने का। 1911 में ऑस्ट्रेलिया की राजधानी किस शहर को बनाया गया? कैनबरा, मेलबर्न, सिडनी या फिर न्यू वेल्स? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, कैनबरा को बनाया गया था। यहाँ पर आप ये याद रखना कि सुझाव दिया गया था वूल व्हीट गोल्ड रखने का, लेकिन बनाया कैनबरा को था। ऑस्ट्रेलिया में बस्तियों को स्वशासन का अधिकार कब मिला? ऑप्शन ए 1888 में, बी 1850 में, सी 1860 में, डी 1890 में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 1850 ईस्वी में मिला था। ऑस्ट्रेलिया संघ कितने राज्यों को मिलाकर बनाया गया था? पांच राज्यों को मिलाकर, सात राज्यों को मिलाकर, छह राज्यों को मिलाकर या फिर डी आठ राज्यों को मिलाकर। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, छह राज्यों को मिलाकर बनाया गया था। उन्नीस सौ बानवे से पहले ऑस्ट्रेलिया की सरकार ऑस्ट्रेलियाई ज़मीन को क्या कहकर पुकारती थी? एवरी, टेरा न्यूलियस, बेलस्टोन या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं? तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है, टेरा न्यूलियस बोला जाता था।
टेरा न्यूलियस का अर्थ क्या होता है? जो सबका है, जो मेरा है, जो किसी का नहीं या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, जो किसी का नहीं। ये ऑस्ट्रेलिया की उस ज़मीन को कहा जाता था जो किसी की नहीं थी, जिस पर किसी का भी अधिकार नहीं था, उस खाली पड़ी ज़मीन को कहा गया था। टेरा न्यूलियस की नीति का अंत कब किया गया? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में, उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में, उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में या फिर उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में इसका नीति का अंत कर दिया गया था। ऑस्ट्रेलिया में मानवाधिकार की गूंज कब सुनाई देने लगी? 1950 के दशक में, 1960 के दशक में, 1970 के दशक में या फिर 1940 के दशक में? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, 1970 के दशक में मानव अधिकार की बात जो है वो ऑस्ट्रेलिया में होने लग गई थी। क्वेश्चन नंबर 50 है, ऑस्ट्रेलिया में राष्ट्रीय क्षमा याचना दिवस कब मनाया जाना शुरू हुआ? 1990 ईस्वी में, 1980 ईस्वी में, 1999 ईस्वी में या फिर उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, 1999 ईस्वी में ये क्षमा याचना दिवस शुरू हुआ था। ऐसा कहा जाता है कि 26 मई से इसकी शुरुआत हुई थी। इसको बोला जाता था नेशनल सॉरी डे और नेशनल सॉरी डे के नाम से ये प्रसिद्ध है। ऑस्ट्रेलिया का क्षमा याचना दिवस किससे संबंधित है? मिश्रित रक्त वाले बच्चों से, भारतीय बच्चों से, ऑस्ट्रेलिया की ज़मीन से या फिर इनमें से कोई नहीं? तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट है, मिश्रित रक्त वाले बच्चों से, चाहे वो गोरे हों चाहे काले हों, सभी प्रकार के बच्चों से। कनाडा का मुख्य उद्योग क्या है? खेती, चमड़ा बनाना, मत्स्य उद्योग या फिर सीमेंट उद्योग? तो सी जो है मत्स्य उद्योग यानी कि मछली पकड़ना, यह आज आधुनिक समय में भी कनाडा का सबसे मुख्य उद्योग माना जाता है। उत्तरी अमेरिका के लोग आपसी समझौता होने पर उपहार स्वरूप क्या भेंट देते थे? फूलों का हार, फलों का हार, चमड़े की बेल्ट या फिर वैम्पुम बेल्ट? तो ये ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही है। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो नई दुनिया के लोग थे, जो उत्तरी अमेरिका के लोग थे, वो आपस में एक दूसरे को गिफ्ट के रूप में क्या करते थे? तो वैम्पुम बेल्ट दिया करते थे वो गिफ्ट के रूप में एक दूसरे को, जो, जो कि समुद्र की जो रंगीन कलरफुल जो है, कलरफुल जो अलग-अलग टाइप की सीपियाँ हुआ करती थी, इन सीपियों से बनाया जाता था। इन सीपियों को, जो कलरफुल सीपियों को आपस में जोड़ करके एक बेल्ट टाइप का तैयार कर लिया जाता था, जो एक गिफ्ट के रूप में एक दूसरे को देना बहुत ज़्यादा पसंद किया करते थे। वैम्पुम बेल्ट क्या था? कांच से बनाई गई बेल्ट, सोने से बनी बेल्ट, रंगीन सीपियों को जोड़कर बनाई गई बेल्ट या फिर कागज से बनाई गई बेल्ट। तो अभी हमने लास्ट क्वेश्चन में इसको पढ़ा कि समुद्र की जो रंगीन सीपियाँ हुआ करती थी उनको जोड़कर ये बेल्ट तैयार की जाती थी, जो कि गिफ्ट के पर्पज़ से एक दूसरे को कबीले आपस में दिया करते थे। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, declaration of Indian rights act कब पारित किया गया? 1950 ईस्वी में, उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में या फिर उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में ये एक्ट पास किया गया था। तो इसी के साथ मैं आज की MCQ सीरीज़ ख़त्म करती हूँ। आप इन क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से तैयार कर लेना, इससे आप एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे। अगर आपको इसके अलावा और भी चैप्टर्स के MCQs वगैरह देखने हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट और डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं। इसी तरीके से मैं आपको और क्वेश्चंस लेकर आती रहूँगी। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।